Seven best strategy for UGC NET JRF to solve data interpretation, easy ways to solve DI quickly. इस video के अंदर हम लोग उन स्ट्रेटजी को चेक करेंगे जिनकी हेल्प से आप data interpretation के क्वेश्चंस को UGC NET exam की प्रिपरेशन के लिए बहुत आसानी से और इजी वे में कर सकें। इसके लिए इस video को एंड तक देखिएगा। This is BSI Academy classes present by Sandeep. आज के इस video के अंदर हम लोग उन strategies को डिस्कस करेंगे आपके साथ जिनकी हेल्प से आप data interpretation के क्वेश्चंस को आसानी से UGC NET exam की प्रिपरेशन के लिए, साथ में किस तरह से data interpretation क्वेश्चन आपके एग्जाम्स के अंदर आते हैं उनको हम लोग डिस्कस करेंगे। सो स्टूडेंट्स, अगर अभी तक आपने BSI academy channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, subscribe the channel and don't forget to like this video. So students, बहुत सारे स्टूडेंट्स की क्वेरी होती है कि एग्जामिनेशन के अंदर जो UGC NET exam के अंदर स्पेशली जो data interpretation के जो क्वेश्चंस आते हैं तो उन क्वेश्चंस को वो उतनी आसानी से कर नहीं पाते हैं या फिर कर भी पाते हैं तो एग्जामिनेशन के अंदर उन स्टूडेंट्स को पेपर के अंदर UGC NET exam के अंदर स्पेशली बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम होता है। तो ऐसे स्टूडेंट्स के लिए स्पेशली हम लोगों ने इस video को बनाया है कि किस कौन सी ऐसी स्ट्रेटजी या कौन सी ऐसी बेस्ट अप्रोच आपको UGC NET exam के प्रिपरेशन के लिए करनी है जिनकी हेल्प से आप data interpretation क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकें। तो उन क्वेश्चंस में करने के लिए आपको जो स्ट्रेटजी को अप्लाई करना है वो इस तरह से। तो सबसे पहली स्ट्रेटजी है brush up the mathematical concepts, यानी जो UGC NET के एग्जाम के लिए स्पेशली data interpretation के जो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं वो आखिर में किस तरह के सवाल हैं उनको अगर हम देखें तो उनके अंदर आपके लिए percentage, ratio proportion, profit loss, average, fraction, decimal, इसी तरह के जो क्वेश्चंस हैं वो आपके data interpretation में आते हैं। तो data interpretation की प्रिपरेशन करने से पहले आपको इन सब की की प्रिपरेशन करनी बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आपको इनके फॉर्मुलेज आपको नहीं पता है तो आप मान के चलिएगा कि data interpretation क्वेश्चंस को आप एग्जामिनेशन में नहीं कर पाएंगे। तो data interpretation के क्वेश्चंस को बहुत इजी वे में करने के लिए आपको सबसे पहले इन कॉन्सेप्ट्स को इंप्लीमेंट करना सीखना पड़ेगा और किस तरह से क्वेश्चंस को आप उनको बेटर वे में, बेटर अप्रोच में कर सकते हैं, आपको सबसे पहले ये सीखना पड़ेगा। इसके लिए आपको दूसरी स्ट्रेटजी जो अपनानी है, make a log notebook and write all the formulas. आप जितने भी आपके फॉर्मूलेज हैं उस नोटबुक में लिखिए। क्यों, इसका कारण क्या है ये भी मैं आपको बताता हूं। तो जब भी आप data interpretation क्वेश्चंस को अपने लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनको आप जब सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, यानी आप घर पे बैठे जब तैयारी कर रहे हैं, तो उस नोटबुक को आप अपने साथ हमेशा लेके बैठिए, क्योंकि काफी बार आपको प्रिपरेशन के ड्यूरेशन में ऐसे मोमेंट्स आएंगे जब आपके जो फॉर्मूलाज हैं वो डायरेक्ट फॉर्मूलाज उसी में इंप्लीमेंट होंगे, तो आप उन कॉन्सेप्ट्स को, उनको कॉन्सेप्ट्स का जो इंप्लीमेंटेशन है वो बेटर वे में आप अपने लिए लर्न कर पाएंगे, अंडरस्टैंड कर पाएंगे। इसलिए एक नोटबुक के अंदर उन सभी फॉर्मूलेज को लिखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा बड़ी नोटबुक आपको बनानी है, hardly thirty two, thirty to thirty five pages की भी अगर आप नोटबुक बना लें तो उतना आपके लिए एनफ रहेगा। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट और तीसरी बेस्ट स्ट्रेटजी है कि टाइप ऑफ data interpretation, यानी किस तरह के जो हमारे जो data interpretation, interpretation के जो क्वेश्चंस हैं एग्जामिनेशन में आते हैं उनको जानना सबसे ज्यादा जरूरी है। यानी आपको data interpretation के लिए, टेबुलर फॉर्म के क्वेश्चन, टेबुलर फॉर्म के क्वेश्चंस को करना है, आपको पाई चार्ट को आपको समझना पड़ेगा, उसके लिए आपको बार चार्ट को समझना पड़ेगा। और कभी-कभी जो UGC NET examination में जो क्वेश्चंस आते हैं वो एक चार्ट के ऊपर नहीं बल्कि दो डेटा के ऊपर आते हैं, तो उस तरह के जो क्वेश्चंस हैं उनको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, ये जानना, क्योंकि UGC NET exam ने के अंदर जो सवाल आते हैं वो data interpretation के लिए जो क्वेश्चन स्पेशली आते हैं उनको जानना आपके लिए सबसे ज्यादा जरूरी है। चौथा वे और चौथी बेस्ट स्ट्रेटजी है type of questions in data in data interpretation, यानी DI के अंदर जो आपके जो सवाल आते हैं वो किस तरह के आते हैं उनको जानना जरूरी है, क्योंकि अगर आप दूसरे एग्जामिनेशन के पैटर्न को देखें और UGC NET exam के पैटर्न को देखें Paper 1 के, तो आपको लग जाएगा कि जो DI के जो क्वेश्चन स्पेशली Paper 1 में आते हैं UGC NET के लेवल में, उनका जो लेवल होता है वो उतना टफ नहीं होता जितना और एग्जामिनेशन का होता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं एसबीआई के पीओ की एग्जामिनेशन की बात करूं तो एसबीआई के पीओ में जो DI का जो लेवल है वो बहुत टफ आता है, बट उतना टफ आपको नहीं पढ़ना है, आपको उस लेवल का पढ़ना है जो आपके UGC NET examination के Paper 1 के अंदर का जो लेवल है उतना ही पढ़ना है। काफी बार स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि UGC NET के एग्जाम की प्रिपरेशन जब वो कर रहे होते हैं स्पेशली DI की, तो उनका जो DI का जो लेवल है वो जिस नोटबुक जिस बुक से पढ़ रहे होते हैं उसका जो लेवल होता है वो बहुत ज्यादा टफ होता है। आपको टफ क्वेश्चन नहीं करने, आपको एवरेज क्वेश्चन करने हैं या फिर इजी क्वेश्चन करने हैं, क्योंकि उसी पैटर्न को समझ कर आप DI के क्वेश्चंस को आसानी से अपने UGC NET examination में आसानी से कर पाओगे। Then next है understand the level of DI। बहुत इंपॉर्टेंट है कि DI का जो लेवल है वो किस तरह का लेवल आपके पेपर में आता है, ये अभी मैंने बताया। तो उसके लिए आपको प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस को सॉल्व करना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर आप DI के लेवल को चेक करना चाहते हैं इसके लिए आपको प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस को करना बहुत ज्यादा जरूरी होगा, क्योंकि उन्हीं के लेवल के क्वेश्चंस आप अपने प्रैक्टिस के लिए करोगे और जब आपको लेवल एक बार पता चल जाएगा तो आसानी से आप UGC NET examination के Paper 1 में DI के क्वेश्चंस को आसानी से कर पाओगे, क्योंकि जो पेपर का जो पैटर्न है उसको समझना बहुत जरूरी है और उसके हिसाब से प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। और उन्हीं क्वेश्चंस को आप देखोगे कि अगर आपका क्वेश्चन कोई पेपर की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जैसे 2018 में कोई क्वेश्चन आया था DI का, अगर आप उसको प्रैक्टिस करते हैं, उसको देखें तो उसी आप देखेंगे कि कहीं ना कहीं आगे की सिटिंग में, आगे के फ्यूचर एग्जाम में वो जो क्वेश्चन है एज, अ, उसी तरह के क्वेश्चन जो है आपके एग्जामिनेशन में आते हैं। तो पेपर के पैटर्न को समझना और प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन को करना बहुत ज्यादा जरूरी है। नेक्स्ट स्ट्रेटेजी है short tricks to master the data interpretation, यानी अपने लिए आप जब प्रिपरेशन की पेपर की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं उसके लिए स्पेशली data interpretation के लिए जो शॉर्ट ट्रिक्स हैं उनको जानना सबसे ज्यादा जरूरी है। फॉर एग्जाम्पल 1/4, कहीं भी आप जब क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं आपके परसेंटेज के सॉल्व क्वेश्चन के अंदर एक जगह आया 1/4। अभी 1/4 जब आप करोगे कैलकुलेट एज अ परसेंटेज तो आपको पता चलेगा कि 25% है। अब बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं 1/4 को दोबारा से परसेंटेज में कैलकुलेट करने लगते हैं। तो अगर आपको ये शॉर्ट ट्रिक्स पता है कि किस तरह से हम लोग परसेंटेज के question, ratio proportion question, average के क्वेश्चन, फ्रैक्शन के क्वेश्चंस को आसानी से इंटररिलेट करते हुए इंप्लीमेंट कर सकते हैं, उन स्टूडेंट्स के लिए जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि कैसे हम लोग अपने एग्जामिनेशन के अंदर शॉर्ट ट्रिक्स को अपनाएं। और इसके लिए आपको data interpretation के जो क्वेश्चंस की जो प्रैक्टिस है वो आपको उसी लेवल में करनी पड़ेगी। इसलिए शॉर्ट ट्रिक्स को अपनाना एग्जामिनेशन के अंदर आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। और लास्ट स्ट्रेटेजी है आपके लिए, जो कि सभी के लिए है, कि practice, practice and practice. Mathematics के कॉन्सेप्ट में जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपके पेपर को निकालने में, स्पेशली DI के क्वेश्चन में, वो है प्रैक्टिस। क्योंकि आप कभी भी फुल प्रूफ होकर ये कभी नहीं कह पाओगे कि मैं data interpretation क्वेश्चन को आसानी से कर पाऊंगा या कर सकूंगी। उसके लिए आपको पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन के अंदर आपको अपने क्वेश्चंस को करना है। 5 क्वेश्चंस आएंगे, मैंने देखा है उन 5 क्वेश्चंस को data interpretation के क्वेश्चन को करने में स्टूडेंट 15-15 मिनट तक लगा देते हैं। इतना आपको टाइम स्पेंड आप एग्जामिनेशन में नहीं कर सकते। देखिए आपके पास केवल 150 क्वेश्चन आते हैं, 150 क्वेश्चंस को करने के लिए आपके पास 180 मिनट्स हैं, और अगर आप 5 क्वेश्चंस को करने में 15 टू 20 मिनट्स लगा रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपकी जो स्ट्रेटजी है वो कहीं ना कहीं गलत पड़ती है। तो इसलिए DI के क्वेश्चंस को करने के लिए आपको ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। और आप मान के चलिए अगर आप ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे आप डेफिनेटली एग्जामिनेशन हॉल में data interpretation जो क्वेश्चंस आपके पेपर में आते हैं उनको आप आसानी से कर पाओगे। तो आई होप स्टूडेंट्स आपको ये जो 7 बेस्ट स्ट्रेटजी हैं आपको समझ में आई होंगी और data interpretation क्वेश्चंस को करना आप कैसे बेटर वे में अप्रोच कर सकते हैं जिससे आपके पेपर में जो Paper 1 में जो स्पेशली 5 क्वेश्चन data interpretation के आते हैं उसको आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स अगर अभी तक आपने BSI academy चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, subscribe the BSI academy channel and don't forget to like this video. और इस वीडियो की तरह हम आगे भी बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियोस आपके सामने प्रेजेंट करते रहेंगे और जिन टॉपिक्स के ऊपर आपको वीडियोस बनवाना है आप कमेंट करिएगा, डेफिनेटली मैं उनके ऊपर आपके लिए वीडियो बनाऊंगा और हमारी टीम आपके एग्जामिनेशन, आपको एग्जाम को क्रैक करने में, UGC NET exam को क्रैक करने में आपकी पूरी हेल्प करेगी। सो स्टूडेंट्स आपसे हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.